आज की डेट में हर कोई ये चाहता है कि मेरी ऐसी regular income बन जाए कि जिससे मुझे ज़्यादा काम ना करना पड़े और जिसके लिए मुझे कम बरिट होना पड़े तो सभी के questions ऐसे आते हैं कि क्या ऐसी कोई strategies या ऐसा कोई तरीका option में भी है या फिर stock market में भी है जिससे जादा कुछ करे बिना मुझे कुछ एक regular income मिल जाए तो आज मैं आपको ऐसी एक strategy बताने वाला हूँ जो आपको paid courses के अंदर भी नहीं मिलने वाली है free of cost में अगर जो लोग इस strategy को सही से इस्तेमाल करेंगे और तरीके से इसके सारे changes और modification को add कर ल जितने भी नए traders हैं वो kindly हमारे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को दवाना ना भूलें जिससे इस तरह की informative वीडियो बिना कुछ दिये आपको जल से जल मिल जाए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो तो traders अभी मैं directly focus करूँगा आपकी income बनाने पे सबसे पहले लेके चलता हूँ आपको screen पे और screen पे already मैंने कुछ एक stock add कर रखें जिस तरह से आप zometo का देख पाएंगे but हम लोग किसमे analysis करेंगे nifty या फिर bank nifty because most of the लोगों का question क्या होता है कि हम nifty में trade करते हैं या फिर bank nifty में और हमें regular income चाहिए वो कैसे मिलेगी अब ही देखे directly अगर मैं nifty का chart खोल दूँ और यहाँ पे आपको market कितने पे दिख रहा है market दिख रहा है 17,700 के आसपस अब आप लोग क्या करते हैं आप job करते हैं आप business करते हैं आप कुछ और करते हैं but आप जादा time market को नहीं दे सकते हैं तो आप लोगों ने क्या करना है पहला step steps मैं बताऊंगा सबसे पहले आपने 930 पे कितने पे 930 पे market का level देख लेना है मैं आपको एक चीज़ बताता हूं मैं चार्ट भी खोल दूँगा साथ के साथ और इसको मैं लगा जाता हूं 5 मिनट के time frame में और ताकि यहां से मैं आपको कुछ चीज़ें straight forward बताता च चला जाओं यहां से आप लोगोंने चार्ट को follow करना है हम चार्ट कप देखेंगे 930 के आसपास तो यहां पे देखे इस candle में डे ओपन हुआ 5 मिनट का candle है तो somewhere इस candle के आसपास क्या रहा होगा 930 का time zone अब यहां पे देखे कौन सा level है 17600 का level अब आप लोगोंने क्या करना ह लिख लेना उसको 17600 का level अब simple आप लोगोंने कुछ नहीं देखना है ना आपने option chain देखना है ना आपने OI देखना है कुछ भी नहीं देखना है आप लोगोंने क्या करना है इसमें at least 200 से लेके 250 add कर देना है उपर वाली side and similarly minus कर देना है कितना जितना आप add करेंगे exact same amount नीचे में अगर आप 250 minus करेंगे कितना बन जाएगा 17350 ठीक है यह clear हो गया अब आप लोग क्या करेंगे यहां पे जाके आपने simple वो strike price add कर देने है जो दोनों के दोनों में आपको बता रहा था और latest expiry के मलब जो जल्द से जल्द आपको expiry आने वाला है उसका आपने क्या क 18850 का क्या करना है call put करना है और कौन सा latest expiry का ठीक है जी अब देखो मैंने add कर लिया अब अभी आपको price का दिख रहा है 16 रूपीज और 44 रूपीज यह नहीं देखना है हमने यह तो अभी जब हम analysis कर रहे है तब का time है हम लोग क्या देखेंगे 930 का time यह है 930 का अब आपक यहां पर देखेंगे कितना दिख रहा है value 37.50 37.50 यह हमें लिखना पड़ेगा 37.50 अब similarly देखेंगे यहां पर दूसरा strike price कौन सा है यह वाला 17,850 अब इसका price हमने देखना है किस पर exactly 30 पर यह पर यहां पर देखेंगे कितना है 32 रूपीज का ठीक है जी अब इसकी value आगे 32 रूपीज एंड उपर वाले की value कितनी आगी 37.50 अब अभी current value देखेंगे आप कितना है उपर वाले का value है 16 रूपीज ठीक है जी नीचे वाले का value कितना है 44 रूपीज अब दोनों को minus करिए कितना हुआ almost 21 रूपीज उपर जो आपको मिल गए यह plus में मैं लिख देता हू यह आपको मिल गए because value का थी 37 रूपीज का option था उसको हम sell करेंगे कब यह conditions मैं बताने वाला हूँ आपको conditions क्या है पहली condition 930 पे जो भी market का value होगा nifty में उसमें 250 at उपर कर लिजिए 250 subtract कर लिजिए जो price strike price के आएंगे उनको sell कर लिजिए दोनों side and उसका price 37.50 था अभी हो गय पे तो कितना 21 रूपीज का profit and नीचे में देखे 32 रूपीज का था अब कितना हुआ 44 का कितने का नुकसान हो गया almost 12 रूपीज का कितने हो गया sir 12 रूपीज का अब 21 आपको मिला minus 12 आपने market को दिया आपको कितना मिला 9 रूपीज अब 9 रूपीज आपको मिल रहे हैं एक values म कितने में एक में अब आपने suppose करिए thousand quantity आपने क्या कर दिया है sell कर दिया है तो आपको कितना मिला 9000 आपने कुछ करा कुछ भी नहीं करा simple against the trend market था आज इसलिए कम profit हुआ है मैं आपको दिखा देता हूँ एक फिर से nifty का chart ताकि आप समझे हैं यहां पे देखे आप nifty ऐसा नहीं था कि वह sideways था completely nifty down से उपर गया because हम 930 पे बिलकुल लोपे थे 17600 और market कहां तक चले गया 17720 लगभग 125 points against आपके still आप लोग profit में ऐसा आप जब इस strategies की back testing करेंगे I can sure 100% आपको profit मिलेंगे सिर्फ आप लोगों को क्या ध्यान देना है जो आपका one on one profit हो रहा है उसका अपने stop loss लगाना है इससे related यह थोड़ा advance हो जाएगा इससे related जिन लोगों को queries है वो kindly comment section में mention करें या मुझे whatsapp पे भी message कर सकते हैं वहाँ पे भी मैं आपकी पूरी कोशिश करूँगा कि इस strategies का advance space आपको समझा सकूँ because अगर मैं इसी वीडियो में बता दूँगा तो वो बहुत सारे लोगों के लिए confusion हो जाएगा but आप जो मैंने आपको simple strategy दी इसकी आप back testing करिये अगर back testing में आपको यह fail होता दिख रहा है आप screenshot के साथ मुझे भेजिए मैं responsibility लोगा कि यह strategies काम नहीं करेगी मैं आपको बोलो है 100% काम करेगी सिर्फ आपको क्या करना है कुछ एक changes करने है उस cases में जहां पर आपको failure दिखता है तो इसलिए जिन लोगो failure मिलेगा इसका मलब वो hard work कर रहे हैं वो सीखने की कोशिश कर रहे हैं वो अगर screenshot भेजेंगे मैं उस strategies को tackle करने का तरीका उनको बता दूँगा तो I hope आपको learning मिला हो बहुत important चीज मैं आपको share करिए यह आपको paid courses में भी नहीं मिलने वाली है तो मेरे motivation के लिए simple video को like करें comment करें share करें और हमारे चैनल को subscribe करके bell icon दवाना ना भूलें ताकि इस तरह की paid की strategies भी आपको free में मिलती रहें और right side में ए बहुत motivation मिलेगा option selling करती बारी तो guys I hope आपको बहुत कुछ learn करने को मिला होगा तो चलिए मिलते हैं नई video में नई learning के साथ नई technique के साथ और तब तक के लिए enjoy करते रहें और देखते रहे हैं हमारे चैनल पर जितनी भी learning videos है see you in the next video take care and thank you